बालकों नमस्कार। काफ़ी लंबे अरसे के बाद फिर से मुलाकात करते हैं आपसे। काफ़ी टाइम निकल गया, थोड़ा सा व्यस्तता थी और उस वजह से वीडियो नहीं बना पाए। देखें, अगले यूनिट शुरू करते हैं, neural control and its coordination. तंत्रिका तंत्र से संबंधित यूनिट है, लेकिन इससे पहले जो अपनी मसल वाली यूनिट थी उसका लास्ट टॉपिक है वो थोड़ा बाकी है, यहीं पे ऐड कर देता हूँ मैं, आप अपनी कॉपी में नोट कर लेना। उसके बाद अपनी अगली यूनिट है वो हेडिंग डाल लेना, उसको अपन शुरुआत करते हैं। second grade की वैकेंसी आ गई है, तैयारी कर रहे हो आप तो ये टॉपिक है second grade के लिए भी बेहद इंपॉर्टेंट है और first grade के लिए तो है ही है, चला ही रहा है सिलेबस अपना। देखें, disorder of muscle and joints, अपने जो मस्कुलर वाला चैप्टर था, मसल्स वाला, मांसपेशियों वाला और बोन वाला तो टॉपिक था, उसके अंदर अपन ने डिसऑर्डर छोड़ दिए थे। डिसऑर्डर अपना लास्ट टॉपिक बच रहा था, उसको अभी अपन यहाँ पर शुरुआत कर लेते हैं। देखो, सबसे पहले यहाँ पर डिसऑर्डर में लेते हैं आर्थराइटिस। पहला रोग है आर्थराइटिस, मसल्स से संबंधित है। आर्थराइटिस का मतलब हिंदी में बोलें तो इसको बोल सकते हैं संधिशोथ, इसको बोल सकते हैं गठिया, इसको बोल सकते हैं जो कॉमन है आजकल जोड़ों का दर्द। ये इसके कॉमन नाम हो सकते हैं। जिन कारणों से होता है उस कारणों के आधार पर तीन इसके प्रकार हो सकते हैं। एक है रूमेटॉइड आर्थराइटिस, दूसरा है ओस्टियो आर्थराइटिस और तीसरा है गाउट आर्थराइटिस। ठीक है, रूमेटाइड आर्थराइटिस पहले भी नाम आपके दिमाग में आया होगा, सुना होगा। ये एक प्रकार का ऑटो इम्यून डिजीज है। ऑटो इम्यून डिजीज किसको बोलते हैं? एक हिंदी में कहावत आपने सुनी होगी, बाढ़ ही खेत को खाती है। बाढ़ का काम है खेत की रक्षा करना, लेकिन वही अगर खेत को खाने लग जाएगी तो इसका मतलब कहावत बनती है बाढ़ ही खेत को खाने लग जाती है, मतलब रक्षक ही भक्षक बन गया। तो कई कई बार अपन किसी बीमारी को ख़त्म करने के लिए जो दवाइयाँ लेते हैं उन दवाइयों के साइड इफेक्ट बॉडी में हो जाते हैं, वो जो कि प्रतिजन की तरह कार्य करते हैं और बीमारी पैदा करते हैं। इस प्रकार की डिजीज को बोलते हैं ऑटो इम्यून डिजीज। मतलब अपने शरीर का जो तंत्र है, अपने शरीर का इम्यूनिटी सिस्टम है, वही अगेंस्ट काम करने लग जाता है, उसको बोलते हैं ऑटो इम्यून डिजीज। तो रूमेटाइड अर्थराइटिस भी क्या है, अपने आप में एक ऑटो इम्यून डिजीज है। दो आएंगी इस पूरे में ऑटो इम्यून डिजीज, एक आ गई ऑटो इम्यून डिजीज है रूमेटाइड अर्थराइटिस। इसके अंदर क्या होगा कि जो सिनोवियल जॉइंट है, जो सिनोवियल जॉइंट है उनके अंदर क्या आ जाती है, स्वेलिंग आ जाती है, उनमें सूजन आ जाती है। अब इस सूजन का पता कैसे चलता है? डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर कुछ निदान लिखते हैं, कुछ डायग्नोसिस करते हैं। डायग्नोसिस का मतलब ब्लड वगैरह के कुछ टेस्ट करते हैं, और टेस्ट के अंदर अगर आईजीएम की मात्रा बढ़ी हुई आती है, आईजीएम की मात्रा, रूमेटाइड फैक्टर भी बोलते हैं, बोल सकते हैं इसको, इसकी मात्रा अगर बढ़ी हुई आती है तो ऐसा इंडिकेशन होता है कि रूमेटाइड अर्थराइटिस है, जो कि इम्यूनिटी सिस्टम के डिसऑर्डर के कारण से, इम्यूनिटी सिस्टम के बैलेंस के बिगड़ने के कारण से हुआ है, आईजीएम की मात्रा बढ़ी है। तो एक और होता है क्या, ईएसआर टेस्ट करते हैं, पूरा नाम लिख लेना, erythrocyte sedimentation ratio, erythrocytes sedimentation ratio मतलब अगर ब्लड का टेस्ट किया गया और ईएसआर की मात्रा बढ़ी हुई है, इसकी भी मात्रा बढ़ी हुई है, तो दोनों क्या इंडिकेशन देते हैं कि व्यक्ति को रूमेटाइड अर्थराइटिस नामक डिजीज है, उसके जोड़ों में इस प्रकार की डिजीज आ रही है, जिससे क्या है, सिनोवियल जो जॉइंट हैं, जो संधियां हैं, उन संधियों के अंदर क्या आ गई, स्वेलिंग आ गई, सूजन आ गई। अगला ओस्टियोआर्थराइटिस, इसके अंदर सबसे पहली बात यह है कि स्वेलिंग नहीं आती, सीधे क्या हो जाते हैं, ये जो जॉइंट है ना, संधि, ये संधि क्षतिग्रस्त हो जाती है। संधि क्या होगी, क्षतिग्रस्त हो गई, डैमेज हो गई, जॉइंट है वो किसी निश्चित स्थान के बॉडी में जॉइंट है वो क्या हो गए, क्षतिग्रस्त हो गए, वो टूट गए, उसके कारण से जो होता है उसको बोलते हैं ओस्टियोआर्थराइटिस। ज्यादातर कहां पर मिलेंगे ये, पेल्विक जॉइंट है, श्रोणी जॉइंट है ना, और आपके पटेला, पटेला जॉइंट है, इन सब के अंदर अगर कोई बीच में से जॉइंट टूट गया, खत्म हो गया, डैमेज हो गया, तो उसको बोलेंगे ओस्टियोआर्थराइटिस। और एक है गाउट अर्थराइटिस, मतलब अगर संधि है वहां पर यूरिक एसिड की मात्रा बढ़ जाए, यूरिक एसिड के जमा होने से, कहां पर, संधियों में, संधियों में यूरिक एसिड की मात्रा जमा हो जाती है तो जो होता है उसको बोलते हैं गाउट अर्थराइटिस। ये जो तीन है इनमें आपको इंपॉर्टेंट चीजें बन रही है, इसका याद रखना, किसके जमा होने से, यूरिक एसिड के जमा होने से, कहां पर जो जॉइंट है उनके अंदर, ये तीन प्रकार के अर्थराइटिस है। आगे देखो, एक नंबर के बाद में अपन लेते हैं ओस्टियोपोरोसिस। नाम से पता चल रहा है ओस्टियो शब्द वहां जहां भी आया वहां आप बोन को समझना, और पोर का मतलब छिद्र है। हड्डियों में क्या हो गया, छिद्र हो गया, पोर हो गया। जैसे मान लो इसमें जो बोन है ना, बोन के बायोमास में ही कमी आ जाती है। बोन का अल्टीमेटली अल्टीमेट जो बायोमास है, बायोमास में कमी आ जाती है। और बायोमास का मतलब क्या वहां पर, बायोमास का मतलब जो हड्डी है उसका ऑर्गेनिक पार्ट प्लस इसके अंदर जो मिनरल्स है, खनिज है, इन सब में क्या आ जाती है, कमी आ जाती है, जिसके फलस्वरूप रोग होता है उसको बोलते हैं ऑस्टियोपोरोसिस। छिद्र हो जाते हैं, बायोमास धीरे धीरे कम हो रहा है तो बीच में ऐसा लगता है जैसे क्या हो गए, जॉइंट के बीच में जो जो बोन है उसमें क्या हो गए, छिद्र हो गए, उसको बोलते हैं ऑस्टियोपोरोसिस। महिलाओं में ज़्यादा मिलता है, क्यों मिलता है कि अगर किसी में एस्ट्रोजन हार्मोन की कमी हो गई, उनमें कमी के कारण, एस्ट्रोजन हार्मोन की कमी के कारण से ये रोग है वो देखने को मिलता है, उसको बोलते हैं ऑस्टियोपोरोसिस। नेक्स्ट अभी चले अपन, तो ये जो आर्थराइटिस के तीनों प्रकार देख लिए, उसके बाद में दूसरा हो गया आपके ऑस्टियोपोरोसिस। ऑस्टियोपोरोसिस के बाद में आगे बढ़ेंगे तो देखो एक तीसरा रोग है आपके माइस्थीनिया ग्रेविस। ये भी एक प्रकार की ऑटो इम्यून डिजीज है, ऑटो इम्यून डिजीज है। कब होती है या इसके क्या लक्षण हैं? जब आपके नर्व और मसल्स इन दोनों के बीच के जॉइंट हैं वो इसमें क्या हो जाते हैं, अफेक्टेड हो जाते हैं, वो डैमेज हो जाते हैं, उनकी थोड़ी साइज कम हो जाती है, उसको बोलते हैं माइस्थीनिया ग्रेविस रोग। और ये भी जो अपना इम्यूनिटी सिस्टम है वो गड़बड़ा जाता है, तभी ये रोग होता है माइस्थीनिया ग्रेविस। एक है आपके मस्कुलर डिस्ट्रोफी, है ना, मस्कुलर नाम से पता चल रहा है मसल है, वो क्या होगी, डिस्ट्रोफी मतलब डैमेज हो रही है, खत्म हो रही है। तो ऐसा बोल सकते हैं अपन जो स्केलेटल मसल है, स्केलेटल मसल है में डिग्रेडेशन, स्केलेटल मसल है उसके डिग्रेडेशन के कारण से मस्कुलर डिस्ट्रोफी नामक रोग हो सकता है। एक और याद रखना, ये इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा, टिटेनी। जो मसल्स होती हैं उन मसल्स में इनवॉल्यूंटरी कॉन्ट्रैक्शन, कई बार अपन देखते हैं कि जो मांसपेशियां हैं बॉडी की वो अनैच्छिक रूप से खुद ही कॉन्ट्रैक्ट कर रही हैं, हिल रही है कहीं किसी हिसाब से। अगर वो थोड़ा ज़्यादा होने लग जाती हैं और लंबे समय तक होने लग जाती हैं, उसको बोलते हैं टिटेनी रोग, धनुस्तंभ रोग भी बोला जाता है इसको। और ये किसके कारण से होता है? कैल्शियम आयन की कमी से, की कमी के कारण, जो मसल्स होती है ना, उन मसल्स में टोर्सन हो जाता है, ऐंठन आ जाती है। कैल्शियम आयन की कमी कारण से मसल्स में जो ऐंठन आ जाती है उसके कारण टिटेनी रोग होता है। तो यहाँ पर दो बातें इंपॉर्टेंट बन रही देखो, एक तो ये कैल्शियम वाला यहाँ याद रखना, और यहाँ मैंने बताया था कि यूरिक एसिड, ये दो शब्द यहाँ पर याद रखना, ये क्वेश्चन बनने वाले हैं। ये जो चीजें हैं वो अपने पीछे का पार्ट जो बच गया उसका है। अभी अपन अगला पार्ट शुरू करते हैं, neural control and its coordination. अपनी बॉडी के अंदर जो तंत्रिका तंत्र है उसका क्या नियंत्रण है और वो किस प्रकार से अन्य तंत्र के साथ में समन्वय करता है। देखो, Nervous System है, उसके बाद में मसल सिस्टम है, उसके बाद में एंडोक्राइन सिस्टम है। ये एक दूसरे के साथ में साझा सरकार बनाते हैं, मतलब एक दूसरे के कोऑर्डिनेशन में कार्य करते हैं। इस चैप्टर के अंदर अपन सबसे पहले पढ़ेंगे कि Nervous System क्या होता है, तंत्रिका तंत्र किसे कहते हैं और अलग-अलग प्रकार के एनिमल में किस-किस प्रकार का तंत्रिका तंत्र पाया जाता है, Nervous System पाया जाता है। प्लेटीहेल्मिन्थीस से लेकर कहां शुरुआत हो रही है Nervous System की और बड़े-बड़े एनिमल में जाते हैं तो किस प्रकार का तंत्रिका तंत्र होता है, ये बात यहां पढ़नी है अपने को। इतना पढ़ने के बाद आगे बढ़ेंगे तो ह्यूमन का Nervous System है उसको पढ़ेंगे। और मानव के तंत्रिका तंत्र में आपको पता ही है कि तीन भागों में उसको बांटा गया है। एक है आपके सेंट्रल Nervous System, दूसरा पेरिफेरल Nervous System और तीसरा ऑटोनोमस Nervous System. हिंदी में बोलें तो केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, परिधीय तंत्रिका तंत्र और स्वायत्त तंत्रिका तंत्र। केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में आपको पूरा क्या पढ़ना है, brain पढ़ना है और क्या पढ़ना है, स्पाइनल कॉर्ड। पीछे वाले चैप्टर में अपन कंकाल पढ़ा था, स्केलेटल सिस्टम पढ़ा था, उसमें अपन ने खोपड़ी जो brain होता है वो उसके ऊपर क्या-क्या जो बोन होती है उसके बारे में पढ़ा। यहां पर अपन कंप्लीट brain को पढ़ेंगे। brain कितने प्रकार का होता है, fore brain है, mid brain है, hind brain है, सेरिब्रम किस में आता है, सेरिबेलम किस में आता है, मेडुला ऑब्लोंगेटा किस में आता है, पोन्स किस में आता है, न्यूमोटॉक्सिक सेंटर कहाँ होता है, mid brain का क्या कार्य है, हाइपोथैलेमस थैलेमस का क्या कार्य है, ये सारी चीजें अपने को यहाँ पर brain में पढ़नी है। और brain के साथ में स्पाइनल कॉर्ड को जोड़ दे तो अपना बनता है सेंट्रल Nervous System, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र। इन दोनों तंत्र से निकलने वाली नर्व बनाती हैं पेरिफेरल Nervous System, परिधीय तंत्रिका तंत्र। जो brain से निकलने वाले नर्व को बोलेंगे क्रेनियल नर्व और स्पाइनल कॉर्ड से निकलने वाले नर्व को बोलेंगे स्पाइनल नर्व। सिंपल सी बात है, एक संख्या याद कर लो, अभी अगले वीडियो में पूछूंगा मैं। क्रेनियल नर्व की संख्या होती है बारह जोड़ी, जबकि स्पाइनल नर्व की संख्या होती है कितनी, इकतीस जोड़ी। ये इकतीस पेयर होती है, थर्टी वन पेयर होती हैं, ये ट्वेल्व पेयर होती हैं।
ट्वेल्व पेयर मानव में अगर अपन हायरार्की की बात करें और जो लोअर एनिमल हैं उनके अंदर दस पेयर ग्यारह पेयर ऐसे हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पर ट्वेल्व पेयर हैं क्रेनियल नर्व ह्यूमन के अंदर। उसके बाद में जो सिस्टम कंट्रोल करता है बाहरी सारी चीज़ों को, उसके हिसाब से अपन ऑटोनोमस Nervous System, स्वायत्त तंत्रिका तंत्र दो प्रकार का है, एक सिंपैथेटिक Nervous System और एक पैरासिम्पैथेटिक Nervous System. जब अपनी बॉडी में किसी कारण से, किसी बात को लेकर या किसी समझ को लेकर अचानक अपनी बॉडी कुछ एक्स्ट्रा बिहेव करती है, किसी रूम में गए और आपने किसी रस्सी को देखा और आपको लग रहा है कि सांप आई है, तो रस्सी को आपने सांप समझा तो आपकी बॉडी एक्स्ट्रा रिएक्ट कर रही है उस समय। धड़कन बढ़ना है, टेंशन होना है, पसीना आना है, ये कौन करवा रहा है? सिंपैथेटिक Nervous System, क्योंकि आपकी बॉडी को उस समय उस चीज़ की जरूरत है, ब्लड फ्लो की ज़्यादा जरूरत है। लेकिन थोड़े समय बाद में आपको वापस मेंटेन पोजीशन में ला रही है पैरासिम्पैथेटिक, पैरासिम्पैथेटिक Nervous System. अचानक पुतली, आंख की पुतली है वो फड़फड़ाने लग जाती है, ज़्यादा फड़फड़ाने लगती है, सिंपैथेटिक Nervous System वापस उसको कंट्रोल में लाती है पैरासिम्पैथेटिक। धड़कन बढ़ जाती है, सिंपैथेटिक वापस उसको कंट्रोल में लाती है पैरासिम्पैथेटिक। किसी बात को लेकर डर लगता है, सिंपैथेटिक, डर वापस कंट्रोल में आता है पैरासिम्पैथेटिक। ठीक है, अचानक वैकेंसी सुन के कि आज है ना second grade की वैकेंसी आ गई, वो तैयारी में लगना है, ये लगना है, वो लगना है, और उस समय आप में उत्तेजना होती है, सिंपैथेटिक, थोड़ी देर में रिलैक्स हो जाओ, रिलैक्स समझ के तैयारी करो, पैरासिम्पैथेटिक। ये इन दोनों सिस्टम के काम हैं, वो अपन पढ़ेंगे। उसके बाद में इस सिस्टम के साथ अब अपन जोड़ेंगे किसको? nerve cell को। तंत्रिका तंत्र की संरचनात्मक और क्रियात्मक बेसिक इकाई कौन है? वो है आपके तंत्रिका nerve cell, जिसको neuron भी बोलते हैं। neuron के कितने भाग होते हैं? आपने सेल बॉडी, एक्सोन, डेंड्राइट नाम सुना होगा, आपके दिमाग में स्वान सेल भी नाम आता होगा, आपने सिनेप्टिक वेजाइकल भी नाम सुना होगा, सिनेप्सिस आपने नाम सुना होगा, ठीक है, आपने माइलिन शीथ नाम सुना होगा, ऐसी चीजें आपने सेल बॉडी नाम सुना होगा। ये सारी चीजें अपने को nerve cell की संरचना के अंदर पढ़नी है। उसके बाद में इन nerve cell पर अपनी बॉडी में जैसे ही कोई स्टिमुलस आता है वो कैसे आगे बढ़ता है, नर्व इंपल्स ये लेती कैसे हैं, कौन? Nerve cell. और जैसे नर्व इंपल्स को लिया, कैसे नर्व इंपल्स को nerve cell ने एक सेल ने दूसरे सेल तक पहुंचाया, ये जो मूवमेंट है उसको बोला जाता है nerve impulse and its propagation. उसका विस्तार कैसे होता है neuron का, उसको बोलते हैं प्रोपेगेशन। ये अगले यूनिट के अंदर आएगा। और एक टॉपिक है रिफ्लेक्स एक्शन, जिसके बारे में पहले भी बताया था, प्रतिवर्ती क्रिया। कोई भी क्रिया होती है उसके विरुद्ध दूसरी क्रिया होती है, रिफ्लेक्स एक्शन बोलते हैं, प्रतिवर्ती क्रिया।
बॉल आती है, बैट्समैन मारता है छक्का, एक बॉल का आना का तरीका था, एक बॉल को वापस छक्के मार के वापस भेजने का तरीका है। ऐसे ही आपके जैसे आपने दसवीं में ग्यारहवीं में बारहवीं में भी आपने पढ़ा होगा कि जैसे कोई आग है या कोई ऐसा भी सेंस है जिसके साथ में अपन टच करते हैं तो अपनी बॉडी हाथ हाथ पे टच हो जाते हैं। अगर रात को नींद भी आ रही है किसी ने हाथ पे कील लगा दी तो अपन क्या करते हैं, हाथ को हटा लेते हैं। रात को बाहर सो रहे हो छत पे और आंधी तेज आ गई तो आपकी आंख खुल जाती है, आवाज़ के कारण खुलती है, या फिर धूल मिट्टी आपके टच कर रही है तो खुलती है, या कोई और कारण है उसके कारण से खुलती है, तो ये आपका सेंस है। तो आपका सेंस कैसे brain तक पहुंचता है, कैसे पर्टिकुलर अंग कार्य करते हैं, उन सब के बारे में अपन पढ़ेंगे रिफ्लेक्स एक्शन के अंदर। इसको आप नोट कर लीजिए। अगर आपके पास कोई बुक्स वगैरह है इलेवंथ की तो आप इस चैप्टर को एक बार रीडिंग मार लीजिए। अपन इसको नेक्स्ट वीडियो से शुरू करेंगे। धन्यवाद।